पिछले वीडियो में आप नया रिपोजिटरी बनाने और किसी एग्जिस्टिंग रिपोजिटरी को रिमोट सर्वर से क्लोन करना सीखे थे। अब इस वीडियो में आप कुछ कमांड्स सीखिएगा जिससे हम लोग किसी फाइल पे चेंजेस कर पाएंगे और इसके ऑपरेशंस को ट्रैक कर पाएंगे। ये सब कमांड होगा status, diff, add, reset, rm, commit, checkout and log. कोई भी फाइल जो हम लोग वर्जन कंट्रोल में बनाएंगे वो किसी एक स्टेट में होगा। वो हो सकता है अनट्रैक्ड स्टेट में हो, हो सकता है स्टेज्ड स्टेट में हो, या फिर हो सकता है वो ट्रैक्ड स्टेट में हो। अनट्रैक्ड स्टेट का मतलब आप नया फाइल अभी जस्ट ऐड किए हैं और अब ये फाइल स्टेज्ड स्टेट में जाने के लिए रेडी है। स्टेज्ड स्टेट का मतलब होता है कि फाइल अभी आप स्टेज्ड में ऐड किए हैं और ये अब वर्जनिंग प्रिपरेशन लिस्ट में अवेलेबल है और आप इसे अब ट्रैक्ड लिस्ट में डाल सकते हैं। ट्रैक्ड मीन्स फाइल और उसके चेंजेस को वर्जन कंट्रोल सिस्टम में डाल दिया गया है और git रिपोजिटरी यानी git सिस्टम अब इस फाइल को मॉनिटर कर रहा है और आप कोई भी इस फाइल के चेंजेस को फ्यूचर में आप देख सकते हैं। तो कोई भी फाइल आप जो ऐड करते हैं वो किसी एक स्टेट में ज़रूर होता है। और अब चलिए हम लोग वो सब कमांड्स समझते हैं जो हम लोग इस वीडियो में अभी यूज़ करने वाले हैं थोड़ी देर में। सबसे पहला कमांड आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, वो है ls और dir command. इन कमांड्स का यूज़ करके फाइल्स और फोल्डर्स के लिस्ट को देखा जा सकता है। स्टेटस कमांड, इस कमांड का यूज करके ये पता चलेगा कि आप किस ब्रांच पे हैं, कौन-कौन सी फाइल्स में चेंजेस हुई हैं, कौन-कौन सी फाइल में कोई चेंजेस नहीं हुई है, तथा वो सभी फाइल्स का लिस्ट जिसमें कुछ चेंजेस हुआ है या फिर वो फाइल नया ऐड हुआ है। स्टेटस कमांड आपको प्रॉपर हिंट मैसेज भी देता है जो बहुत ही यूज़फुल होता है। डिफ कमांड, इस कमांड का यूज़ करके फाइल्स के डिफरेंसेस को देखा जा सकता है, यानी फाइल में क्या-क्या चेंजेस हुई है, जैसे कोई ऐसा चेंज जो आप कमिट कर दिए हैं और कोई ऐसा चेंज जो अभी अनकमिट है, सो इसको आप कंपेयर कर सकते हैं। ऐड कमांड, इस कमांड का यूज़ करके फाइल को वर्जनिंग प्रिपरेशन लिस्ट यानी स्टेज्ड लिस्ट में डाला जा सकता है ताकि इसे कमिट किया जा सके। रीसेट, ये कमांड फाइल को स्टेज लिस्ट से हटा देता है लेकिन फाइल के चेंजेस को एज it is रखता है। आरएम कमांड, इस कमांड का यूज़ करके फाइल को ट्रैक्ड लिस्ट यानी वर्जनिंग से हटाया जा सकता है। इसके बाद फाइल स्टेज लिस्ट में विजिबल होता है। कमिट कमांड, इस कमांड का यूज़ करके फाइल को परमानेंटली वर्जनिंग यानी ट्रैक्ड लिस्ट में डाला जा सकता है। इससे फाइल या इसके चेंजेस को कभी भी फ्यूचर में देखा जा सकता है लॉग कमांड्स का यूज़ करके।
चेकआउट कमांड फाइल के चेंजेस को डिस्कार्ड कर देता है परमानेंटली, यानी कोई चेंजेस आप किए हैं और वो फाइल पहले से कमिट किया हुआ है और जो न्यू चेंजेस है उसको आपको रिमूव करना है, उस सिचुएशन में चेकआउट कमांड्स का यूज़ किया जा सकता है। लॉग कमांड, इस कमांड का यूज़ करके कमिट हिस्ट्री को डिटेल में देखा जा सकता है। लॉग वन लाइन कमांड, इस कमांड का यूज़ करके कमिट के हिस्ट्री को सॉर्ट करके देखा जा सकता है।